आज मैं आपको चने चावल की रेसिपी बता रही हूं जिसके अज़्जा हमें चाहिए होंगे इसमें सबसे पहले हमें एक पड़ चने चाहिए जिसको मैंने भिगो के पुरी रात भिगो के रख लिया था और ये फूल गएं साथ ही मुझे मीठा सोड चाहिए इसको लगाने के लिए साथ ही प्यास चाहिए चने पकाने के लिए इसके साथ हमें टिमाडर चाहिए चने पकाने के लिए साथ ही हमें कुटी विलाल मिट चाहिए धनिया चाहिए साथ ही हमें हल्दी चाहिए, यह साबूत हल्दी थे हमने इसको पीस लिया था इसके साथ हमें गरम मसाला चाहिए, जौतरी जैफल चाहिए, दही चाहिए, यह एक पाउ से करीब है साथ ही हमें बंगार के लिए जो समान चाहिए होंगे उसमें हमें गोली मिर्ची चाहिए, ग्रीन चिली चाहिए, जीरा चाहिए, कलूंजी चाहिए, सौफ और ये जीरा हमने पीस लिया था वो चाहिए, साथ ही हमें गार्णिशिंग के लिए धनिया चाहिए मेटा सोडा लगां के चने अधर नाल देंगे दो अधर हमें लीमु भी चाहिए सब्सक्राइब चने ले लेंगे मेटा सोडा लगांगे और इसको अच्छी तरह से मिख्स कर लेंगे मेटन नीज तक्टा मीटन करने के लिए नरा यह तो करने के लिए रखतेंगे और उइल करना करके लिए रखतेंगे अईड करेंगे और जर्म करना के लिए हुचल आजेक नेके मिनौन के बा आधको पानीक गरेंगे कि ताल ही तालती है इसको पकने के लिए रख़्ट इसके इसके पार पीसावा जिर्ड पीछ लियाया इसको दक व्यड मैं कर देंगे प्यास प्राइब करेंगे प्यास को प्राइब के बार यसमें रड़े ब्राउन हो चुके हैं अब इसके निदे ट्यमाटर रड़ करेंगे लसंग रड़ करेंगे साथ लाल मिर्च हल्दी ताबूत चुपिस की भी हमने साथ ही पिता हुआ धनिया अब इसको अच्छी ताना फ्राई कर लेंगे और थोड़ा सा सॉल्ट हेट करेंगे फ्राई करने के बाद इसमें चनेट करेंगे सॉल्ट हेट कर दिया है हमारे रेडी हैं अब इसको भंगारत रेड़ा करेंगे भंगारत रेकरने के बाद दिया है झाब इसके बाद हम आपको चावल बनाना सिखा इंगे आप पीछे जा जात देख सकते हम पानी प्रीम माइट कर दिया हम अब रखकर दिया हाँ जीन चावल की रिषिटे की ढ़प आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में एक फ्राइपिन ले ले जिसमें ने ओल एट किया अब इसमें जीर और कलूंजी एट कर देंगे अब इसके ने ग्रीन चिली एट करेंगे ग्रीन चिली आप पट करके दालें तक यह उड़े ना साथ ही खोली मिट्चे एट कर देंगे और इसको फ्राइए कर देंगे अब हम भंगार लगाएंगे चनों में अब भनिया एट करेंगे चने हमारे रेडी है लेमन एट करेंगे अब हम चावच जायर करने के हमारे चने रेडी है हमने एक बाउल ले ले लिए जिसके अंदर हमने वन टीस्पून जोद्री जायफल वन टीस्पून गरम मसाला एट कर दिया अब इसको मिक्स करेंगे और यह चनों में एट करेंगे अब यह तोपे में दाओ देंगे अब इसका भूंदाओ कर देंगे अब इसका भूंदाओ कर देंगे गल चुके हैं यहां एक बाउल ले ले लेंगे जिसके अंदर हम जोद्री जायफल एक चमच एट करेंगे साथ ही गरम मसाला एट करेंगे हमारे राइस भी रेड़ी हैं हमारे चने भी रेड़ी हैं और हमारे सारे लवाजमाद भी रेड़ी हैं देखें चने भी रेड़ी हैं प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें शेयर करना ना भूलें और अपना फीड़ बेक देना भी ना भूलें अलाफेज